गुल्दार ने किशोर पर घात लगा कर किया हमला घायल बसु के दार तैसिल के अंदर गत पठाली धार शेतर में एक बार फिर गुल्दार के आतंग से ग्रामिन दहशत में मंगलवार सुबह पठाली धार रोड पर दोड का अभ्यास कर रहे युवक पर गुल्दार ने हमला कर उसे घायल कर दिया घायल को इस्थानिय लोग सीयच सी अगत से मुली लाए जहां प्रात्मिक उपचार करने के बाद युवक को घर भेज दिया गया भुकम से हिली उत्राखंड की धरती इस बार 3.1 की तीवता के साथ पिथोरागट था केंदर उत्राखंड में एक बार फिर से धरती डोली है इस बार भुकम का केंदर पिथोरागट बताय जा रहा है 3.40 मिनट पर भुकम आया है रिक्टर स्केल पर भुकम की तेवता का 3.1 एक मापी गई है वही भुकम आने के बाद लोगों में डर का माहल है रुड़की में तेज अफ्तार कार ने बाइक सवारों को मारी टकर दो की मौत मंगलोर कोतवाली शेत्र के नसीरपूर गाउं इस्तिद गंगनहर पुल के पास तेज गती से आ रही कार ने दो बाइक सवार को टकर मार दी टकर इतनी जबरदस्त थी कि मोटर साइकल के परकच्चे उड़ गये सुचना पर पहुंची पुलिस ने घहल ग्यूवकों को रूड की सिवल अस्पताल पहुंचा है जहां से लाज की दरण दोनों दे दम तोड़ दिया घटना के बाद से मृत्वकों के परीजनों में शोक की लहर है रामनगर की आबादी में आया बेखोंव गुलदार, ऐसे किया कुत्टे का शिकार पुछडी शेतर में गुलदार का फंक कायम है, दिन में ही गुलदार की दस्तक से इस्थानिय और लोग ड़रे होे हैं वहीं आबादी शेतर से गुलदार के कुट्टे को ले जाने का वीडियो सीसी टीवी कैमने में कैद हुआ है सुशना पर विभाग ने गुलदार को पकड़ने के लिए पिंच्रा लगाया है साथी शेतर में वन विभाग की टीम ने गश्ट बढ़ा दी है कार में बैट आईपेल मैच पर लगा था सट्टा नौलाक रुपए के साथ पुलिस ने पकड़ा कोतवाली पुलिस ने कार में बैट कर आईपेल मैच में सट्टा लगा रहे एक सक्ष को गरफतार किया है पुलिस ने आरोपी के पास से नौलाक रुपए कैश, चार मोबाइल और एक SUV बरामत की है पुश्टाच में आरोपी ने रुदुपूर के दो यूवकों के नाम पुलिस को बताए है चारदाम यात्रा के दानधाम के लिए आज से हैली सेवाओं की बुकिंग शुरू चारदाम हैली सेवा के लिए आज से यात्री टिकट की बुकिंग कर सकते है शद्धालू GMVN की हैली सर्विस वेबसाइट हैलीसर्विसेस.uk.gov.in पर जाकर टिकट बुक करा सकते है हलदो ऑनी में 1 अक्टूबर से शुरू नहीं होगा खनन सत्र ओत्राकम सरकार को खनन से हर साल करोड का रजजस्वपरांथ होता है ऐसे में सरकार दौरह हर साल 1 अक्टूबर से खनन सत्र शुरू किया जाता है ऐसे में खनन कारोबार से जुड़े लोगों को थोड़ा और इंतिजार करना पड़ेगा हरक सिंग रावत के सामने कामरेड ने इन सीम को बताया नालायक मुस्कुराते दिखे वन मंत्री महसूरी नगर पालिका परिशत में उत्राखन परेटन एवं तीर्थाटन संरक्षन समीती द्वारा आईजित कारिकरम में कैबिनेट मंत्री हरक सिंग रावत शामिल हुए इस दोरन कॉमरेड शिरप्रसाद देवली ने उनके सामने इभाजबा सरकार पर निशाना साधा और बदले गए सीम को नालायक बता दिया लेकिन वो चुपचाप मुस्कुराते रहे बिनसर वन्यजीव अभ्यार रणने में बिना अनुमती होटल खोलने का मामला हाई कोट में 4 अक्टूबर को सुनवाई उत्राखन हाई कोट में अल्मोडा बिंसर वन अजिव अभ्यारण में बिना अनुमती होटल खोलने के मामले में दायर जनीती आजिका पर सुनवाई हुई कोट ने आजिका पर सुनवाई करते वे अगली तारिक 4 अक्टूबर नियत की है बहन के साथ रेप मामला दुषकर्मी को फासी के सजा की मामले में हाई कोट में सुनवाई फास्ट्रेक कोट से रिकॉर्ट तलब पितोरागट की फास्ट्रेक कोट ने 32 वर्षे नेपाली नागरिक जनक बहदूर को 5 वर्षे नबालिक सौतिली बहन के साथ 6 माईने तक दोश्रम करने के आरोप में फासी की सजा सुनाई है आदेश के खिलाफ दोशी ने हाई कोट में यार्ची का दायर की है मामले में आज हाई कोट में सुनाई हुई कोट ने मामले में पितोरागट की अदालत से रिकॉर्ड तलब किया है राज़ानी दिली में साथा खिलाफ उत्राखन सटेफ ने बड़ी कारवाई किया है युव्ती ने पुलिस को तहरीर दे कर बताई कि आरोपी शाबान निवासी ग्राम सुल्टानपून ने उसे चार साल पहले अपने प्रेंग जाल में फजा लिया था इसके बाद उसने युवती को निका का जहासा दे कर कई बाद शारिर की सम्मंद बनाएं रूडकी कार पार्क करना पड़ा युवक को भारी दो पक्षों में जम कर मार पीट रूडकी की गंगन है कोतवली शेतर के अंबर तालाब मोहले में मामूली बात को लेकर आज दो पक्षों में विवाद हो गया कोछी देर में मामला इतना बढ़ गया कि दोनों पक्षों के बीच जबर दस्त मार पीट हो गई आपको बता दे कि अंबर तालाब निवासी रोईत हनुवान मंदिर के पास से गुजररे रास्ते में फिरोज नाम के सक्ष की दुकान के बार एक गाड़ी खड़ी थी जिसको हटाने को लेकर कहा सुनी हो गई जिसके बाद कुछ लोगों ने रोईत के साथ मार पीट कर दी इसमें रोईत मामूली रूप से गायल हो गया जिसके बाद रोईत ने अपने परीजनों को मार पीट के घटना के बारे में जानकारी दी जनकारी पाकर रोहित पक्ष के लोग भड़त और फिरोज के दुकान पर पहुंचे और अंगा माच शुरू कर दिया इस हंगामे में फिरोज भी मामुली रूप से घायल हुआ है वही मौके पर पुलिस भी पहुंचे जिसके बाद पुलिस ने मामला शांत करा दिया पुलिस का कहना है कि अभी वी किसी तरह की तैरी नहीं आई है तैरी आने पर करवाई की जाएगी दोनों पक्षों के बीच हुई मारपिट की अगटना पास में ही लगे सीजी टीवी कैमरे में कैद हो गई है जिससे दोनों पक्ष एक दूसरे के साथ मारपिट करते हुए दिखाई दे रहे हैं उतरकाशी के इस सक्ष के जितनी तारीफ की जाए कम है गाउन मालों का जीवन किया आसान मन में अगर कुछ करने की ठाण लो और पूरी शिदत के साथ उसे करने में जुट जाओ तो वो ज़रूर पूरा होता है मैंनत के बल पर कुछ ऐसा ही किया उत्तरकाशी के फुवाण गाउन निवासी गबर सिंग रावत ने सरकार को आइना दिखाने का काम किया तेरी में लेंड जिहाद को लेकर बवाल अवेज जमीन पर बनी मस्जिद को लेकर जड़ा पुलिस से भिड़े उत्राखण में इन दिनो भू कानून और लेंड जिहाद का मामला चर्चाव में हैं जिसकी चर्चा शाषन से लेकर आम जन्टा में भी हो रहे हैं वहीं उत्राखण में कई जगों पर इसको लेकर प्रदरशन किया जा रहा है और सरकार से भू कानून लागू करने की मांग की जा रही है ये मांग जोर पकड़ती दिखाई दे रही है टीरी का वीडियो वाइरल आपको बदा दे कि सोशल मीडिया पर इन दिनो टीरी का एक वीडियो वाइरल हो रहा है जिसमें टीरी में अवैज जमीन पर बनी मस्जीद को लेकर लोग प्रदर्शन करें पुलिस इनको रोकती नजर आ रही है इस दौरन लोगों की पुलिस से जड़प का वीडियो वाइरल हो रहा है बड़ी खबर पुलिस को थी इसकी तलाश दो साल बाद आया जुना खाड़े में थाना पती के पत पर तैनात और भारत्य किसान यूनियन के प्रतेश प्रबाहरी रहे शिवमपूरी को गिरफतार करने में आखिर कर पुलिस को सफलता हाथ लग गई है शिवमपूरी पर कई लोगों से फरजी वाड़ा कर लाकों हड़पने का आरोप है लकसर के एक यूवक से शिवमपूरी ने 2018 को हरिद्वार में होटल लीज पर देने के नाम से 15 लाक रूम लिये थे लेकिन होटल लीज पर नहीं दिया आरोपी ने यूवक के पैसे भी वापस नहीं किये बार-बार कहने के बाद उसने यूवक को 15 लाक रूपय का चेक थमा दिया लेकिन बैंक में चेक लगाने के बाद वो बाउंस हो गया इसके बाद पेडित यूवक ने मानिया नयालय का सहरा लिया शिवम पूरी के खिलाफ तीन जन्मेरी 2019 को गिरफतारी के आदेश पारित हुए जिसके बाद शिवम पूरी पिछले दो साल से फरार चल रहा था 105 दिन से बंद है भारत चीन बॉर्डर की लाइफ लाइफ लाइन दार्मा 14 घाटी का मुख्याले से कटा संपर्ग भारत चीन सीमा को जोडने वाली तवा घाट तेदांग रोड 150 दिन से बंद है रोड बंद होने से दार्मा और 14 घाटी के 50 गाओं का संपर्ग दुनिया से कटा हुआ है इस कारण 30,000 लोग प्रभावित हो रहे हैं खटीमा में मा के साथ बैठे मासूम को उठा कर ले गया गुलदार दहशत में ग्रामीन नानक मता के वीडो रा मजोला गाओं में मा के साथ बैठे चार वर्षया मासूम को गुलदार उठा कर ले गया मासुम गंबीर हालत में एक खेत में मिला जिसे परिजन अस्पता ले गए लेकिन तब तक उसकी मात हो गई थी इस घटना के बाद ग्रामी दहशत में है वही नानक मता प्रिधायक प्रेम सिंग राणा ने वन्विभा को गुलदार को पकड़ने अब नतक के परिजनों को साहता राशी देरी की निर्देश दिये है ये वक्त ने दुकांदार के मोबाइल पर किया हाथ सिसी टीवी कैमरे में कैद हुई घटना लंडाओर में कपड़े की दुकान से मोबाइल चोरी का मामला सामने आया है चोरी की है पूरी घटना सिसी टीवी कैमरे में कैद हो गई वही दुकांदार की तैरी प्र पुलिस मामले की जाच में जुट गई है अमरत महत्सोव अजादे की पिच्चत तरवी वशगाट को देश भर में आजादी का अमरत महत्सोव के रूपे मनाये जा रहा है इसी अमरत महत्सोव की तैत अजादे की ओर से साइकल रैली भी निकाली जा रही है दीडी हाट से निकले साइकल रैली हल्दवाने से दिल्ली के लिए रवाना हो गई है उत्राखंड से समद्धे तैसी खबरे पाने के लिए हमारे चैनल को लाइक वा सब्सक्राइब ज़रूर करें धन्यवाद